हेलो एवरीवन, आज के एफएक्यू में, आज हमारा सिक्स्थ एफएक्यू है और आज के एफएक्यू में हम देखने वाले हैं कि law करने के बाद क्या-क्या ऑप्शंस ओपन होते हैं law स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन मुझसे अक्सर पूछा जाता है, कॉलेज स्टूडेंट्स भी पूछते हैं और जो दूसरे जो law जो law ग्रेजुएट्स हैं वो भी पूछते रहते हैं। तो मैंने सोचा आज का जो हमारा एफएक्यू है उसमें हम इस क्वेश्चन को एड्रेस करें और मैं उस पर आऊँगा। पर उससे पहले जो बात मैं हमेशा आपसे करता हूँ, आप कभी कभार शायद बोर भी हो जाते होंगे, बट वो मैंडेटरी ये करनी पड़ेगी, राइट, कि हमारे जो इनिशिएटिव है इसका पर्पज़ ये है कि law का जो बेस्ट law का जो बेस्ट कंटेंट है वो लोग फ्री ऑफ कॉस्ट, केवल अगर उनके पास एक फोर जी कनेक्शन है, केवल उस कनेक्शन पे उनको पैसा खर्च करना और किसी चीज़ पे भी नहीं, और उसको वो एक्सेस कर सकें कहीं भी, किसी भी दूर दराज इलाके में बैठे हुए हों तो। और उसका पर्पज़ है कि जो कंपटीशन है उसमें इक्वालिटी हो। कोई एक इंसान जो दिल्ली में बैठा हुआ है जिसके पास एक्सेस है बेस्ट कोचिंग्स का, बेस्ट नोट्स का, तो वो ऑब्वियसली कंपटीशन में काफ़ी आगे है in comparison to a person who is sitting in Bastar, Chhattisgarh के बस्तर जिले में बैठा हुआ है या कोई बिहार के किसी दूर दराज या उत्तर प्रदेश के किसी दूर दराज के ज़िले में किसी गांव में बैठा हुआ है। तो मैं चाहता हूँ वो सब सेम लेवल पे हों कंटेंट के मामले में। और बहुत सारी कोचिंग्स हैं जहाँ पे आप जाते हो, बहुत हाई फीस पे करते हो, वो आपसे बहुत सारे प्रोमिसेस करते हैं, बट एक बार जब आपने फीस दे दी तब तो आप फंस जाते हो, उसके बाद आपके पास ऑप्शन नहीं होता। अगर उनके यहाँ टीचर अच्छा नहीं है तो भी आप कंप्लेन करते हो तो बहुत ज़्यादा सुनवाई होती नहीं है, क्योंकि वो फीस आपको मिलनी नहीं है, फीस उनको मिल चुकी है और बाकी उनको किसी से ज़्यादा मतलब है नहीं। तो जो बेस्ट कंटेंट आपको मिल सके, चाहे वो लोग बड़े शहरों में रह रहे हों, अच्छी कोचिंग्स में जा रहे हों उनको भी, और जो लोग नहीं जा सकते हैं अपना शहर अपना गांव छोड़ के, उनके पास ऑप्शन नहीं है, वो ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको भी बेस्ट कंटेंट मिल सके। तो हमारा जो पर्पज़ है वो ये है। तो जैसे आप लोग लकी हैं कि आपके पास इस क्लासरूम का एक्सेस है, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस क्लासरूम को और लोगों के साथ शेयर करेंगे ताकि ये हमारी जो कम्युनिटी है ये बड़ी होती जाए। और इसी के साथ अब हम शुरू करते हैं अपना आज का एफएक्यू। और सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे law के बाद हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं, बट उससे पहले मैं आपको ये एड्रेस करना चाहूंगा कि हमारे यहाँ जो law है वो किस तरीके से करते हैं, राइट। तो law बेसिकली अपने यहाँ दो तरह की डिग्रियां मिलती हैं law में। एक थ्री ईयर law होता है, राइट, जिसको हम नॉर्मल LL.B बोलते हैं, और एक फाइव ईयर law होता है जिसको जो कई कैटेगरीज में होता है। सपोज जैसे B L L B honours, B B L L B, जरूरी नहीं है कि हर जगह ऑनर्स हो, बट जनरली ये ऑफर किया जाता है। B B L L B honours, कहीं कहीं पे बी कॉम LL.B भी होता है, और कहीं कहीं पे बीएससी LL.B भी होता है। और एक आध यूनिवर्सिटीज जो हैं वो बीटेक LL.B का कोर्स भी प्रोवाइड करा रही हैं, राइट। आप में से कितने लोगों को पता था कि हमारे यहाँ फाइव ईयर law में इतने तरीके के कोर्सेज होते हैं, B A, B B A, B com, B S C और बीटेक? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो अब ये जो फाइव ईयर law होता है बेसिकली ये एक इंटीग्रेटेड कोर्स होता है जिसमें आपका ग्रेजुएशन होता है प्लस जो law वाला ग्रेजुएशन है वो होता है, ठीक है। तो ये फाइव इयर्स का कोर्स होता है और ये ट्वेल्थ के बाद किया जाता है, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ के बाद डायरेक्टली इसमें एडमिशन मिलता है। और जनरली जो इसके लिए जो पॉपुलर एग्जाम है वो क्लैट है, और इसके थ्रू जो नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें जाते हैं, और उसके अलावा जो दूसरी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी प्रोवाइड कराती हैं ये एग्जाम, ये वाला जो कोर्स है। उसके अलावा जो थ्री ईयर law होता है वो एक ग्रेजुएशन के बाद होता है, ठीक है। अगर कोई इंसान ग्रेजुएट है उसके बाद वो ये थ्री ईयर law परस्यू कर सकता है। तो अगर आप में से कोई फाइव ईयर law या आपके कोई रिलेटिव परस्यू करना चाहता है तो उसको ट्वेल्थ के बाद ये एग्जाम देना होगा और उसके बाद इनमें से कोई भी कोर्स वो चूज कर सकता है। और इसमें जो ग्रेजुएशन मतलब बी ए, बी एस सी वगैरह की डिग्री प्लस law की डिग्री फाइनली पाँच साल के उसमें मिलती है, इंटीग्रेटेड डिग्री होती है। क्यों? जब हम ग्रेजुएशन करते हैं, मान लो हम बी ए कर रहे हैं तो three years plus three years law, तो it makes it six years. पर जब हम इंटीग्रेटेड कोर्स करते हैं ट्वेल्थ के बाद तो ये फाइव ईयर्स में हो जाता है, तो यहाँ से एक साल बच जाता है आपका, राइट। तो ये हमारे यहाँ law का जो सिस्टम है अभी अपनी कंट्री में ये ऐसा है। पर उसके बाद तो उसके बाद law के बाद हम क्या कर सकते हैं, अब हम वो डिस्कस करते हैं। तो देखिए, एक तो सबसे जो कन्वेंशनल फील्ड्स हैं वो हो गया प्रैक्टिस, राइट। आप कोर्ट में, ट्रायल कोर्ट्स में, हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट में आप लॉ प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। एज ए लॉयर, मतलब अपने आप को आप एज एन एडवोकेट रजिस्टर करवाते हैं जिस भी स्टेट में आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं उस स्टेट की बार काउंसिल में, और उसके बाद से आप प्रैक्टिस करने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। प्रैक्टिस करने का मतलब क्या है कि आप किसी का केस लड़ सकते हैं किसी कोर्ट में जाके, राइट। वो जो मूवीज में दिखाते हैं फैंसी तरीके से, बट कोर्ट रूम इतने फैंसी नहीं होते, ठीक है। फिर दूसरा आप क्या कर सकते हो, जुडिशियल सर्विसेज का एग्जाम देके क्या कर सकते हो, आप जज बन सकते हो, ठीक है। तो जुडिशरी में भी जो एंट्री होती है वो दो तरीके से होती है। एक, आप डायरेक्ट एग्जाम दे सकते हो और आप जज बन सकते हो, जैसे मतलब ग्रेजुएशन के तुरंत बाद, तो वो सिविल जज उससे हम बनते हैं, सिविल जज सेकंड क्लास उसको बोलते हैं हम, या फिर सिविल जज जूनियर डिवीजन बोलते हैं उसको, ठीक है, डायरेक्ट एंट्री इधर होती है। फिर दूसरा, जब हम हायर जुडिशियल सर्विसेज, तो ये बेसिकली क्या होता है, इससे हम क्या बनते हैं, सिविल जज सेकंड क्लास, जूनियर डिवीजन और जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनते हैं सेकंड क्लास, राइट। फिर जो दूसरा, तो इसको हम बेसिकली लोअर जुडिशरी बोलते हैं, जो डायरेक्टली एंट्री, डायरेक्ट एंट्री होती है। फिर उसके बाद जो दूसरा एग्जाम होता है वो हायर जुडिशियल सर्विसेज का होता है, जिसको हम एचजेएस बोलते हैं। अभी जो एचजेएस का एग्जाम है, इसको देने के लिए, इसको देने के बाद एक इंसान एडीजे बनता है, जिसे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज बोलते हैं, राइट। अब एचजेएस का एग्जाम देना मतलब आप ऐसे ही नहीं दे सकते कि कोई भी दे सके। उसके लिए मिनिमम जो एज है वो 35 इयर्स होनी चाहिए। उसके अलावा मिनिमम 7 इयर्स की प्रैक्टिस होनी चाहिए। अगर आप लॉयर हैं तो आपकी 7 इयर्स की प्रैक्टिस होनी चाहिए, या फिर अगर आप ऑलरेडी ये एग्जाम दे के जुडिशरी में हैं, जज हैं, तो आपका जो जब एक्सपीरियंस उतना हो जाएगा और आप 35 इयर्स के हो जाएंगे तो उसके बाद भी आप एग्जाम दे सकते हैं। तो एचजेएस दो लोग बन सकते हैं, एक जो जिन लोगों ने ऑलरेडी सिविल जज का एग्जाम क्लियर कर लिया था वो लोग बन सकते हैं आगे एग्जाम क्लियर करके। दूसरा जो प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स हैं जिन्होंने ये एग्जाम नहीं दिया था और वो, वो ये दो कंडीशंस फुलफिल कर रहे हैं, तो उसके बाद ये लोग भी अगर एग्जाम क्लियर करते हैं तो एचजेएस बन सकते हैं, एडीजे बन सकते हैं, राइट। और एक बात याद रखिएगा, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाने के लिए कोई एग्जाम नहीं होता है। आप प्रमोशन के थ्रू या, या डायरेक्टली अगर कोई लॉयर होता है तो वो एलिवेट होके जाता है, वो एक अलग मैटर है, मैं किसी दूसरे वीडियो में वो समझाऊंगा आपको। फिर तो दो चीज़ें हो गई, एक practice as a lawyer and then judicial services exam, आप जज बन सकते हो। तो हमारे यहाँ अलग अलग हाई कोर्ट्स और अलग अलग स्टेट में पब्लिक सर्विस कमीशन से एग्जाम करवाते हैं हर साल में, और उसी के लिए मैं आपको बेसिकली यहाँ पे गाइड करता हूँ, राइट। जो मेरे लेक्चर्स हैं वो उन्हीं जुडिशियल सर्विसेज एग्जाम्स के लिए टारगेटेड रहते हैं। फिर उसके बाद आप कॉरपोरेट में जा सकते हो, राइट, कॉरपोरेट सेक्टर में जा सकते हो। अब कॉरपोरेट सेक्टर का क्या मतलब है? कॉरपोरेट सेक्टर का मतलब ये हो सकता है कि आप जो कंपनीज होती हैं बड़ी बड़ी, जैसे रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, इस तरह की जो भी कंपनीज हैं, तो आप वहां पे इन हाउस काउंसिल बन सकते हो। मतलब क्योंकि हर किसी को वकीलों की जरूरत होती है, उनको भी लीगल काम पड़ते हैं, या गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी लॉ, उनको भी लॉ ग्रेजुएट्स की जरूरत होती है, जो उनको एडवाइस करते हैं कि भाई किस मैटर पे किस तरीके से किया जाए, नोटिस कैसे दिया जाए, ये सारी चीज़ें जो करते हैं, तो उनको हम इन हाउस काउंसिल्स बोलते हैं। तो एक तो आप ये कर सकते हो। उसके अलावा आप लॉ फर्म्स ज्वाइन कर सकते हो, लॉ फर्म्स में आप एसोसिएट बन सकते हो। तो लॉ फर्म्स बेसिकली अलग अलग चीज़ों पे होती है, जैसे कोई कॉरपोरेट जो कंपनी से रिलेटेड मैटर्स देखती है, कुछ लॉ फर्म्स होती हैं जो क्रिमिनल लिटिगेशन देखती हैं, लिटिगेशन एक्चुअली देखती हैं, प्रैक्टिस देखती हैं, ठीक है। फिर कुछ लॉ फर्म्स ऐसी होती हैं जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का काम देखती हैं, स्पोर्ट्स लॉ का काम देखती हैं। तो इस तरह से लॉ फर्म्स होती हैं, आप सब जानते हो आई एम श्योर। तो आप उनमें जा सकते हो, तो आपके पास ये कॉरपोरेट सेक्टर का ऑप्शन होता है। उसके अलावा जो गवर्नमेंट में एग्जाम्स होते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर, अब अलग अलग जो गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं इसमें से पीएसयूज एग्जाम करवाते हैं। पीएसयूज क्या होते हैं? पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, जैसे ओएनजीसी हो गया, बीएचईएल हो गया, national highway authority of India limited हो गया, उसके अलावा power grid corporation of India हो गया। तो ये जो गवर्नमेंट की कंपनीज होती हैं उनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो गवर्नमेंट कंपनीज में आप जॉब ले सकते हो, उसके लिए भी एग्जाम्स होते हैं, टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आता है और आप ये कर सकते हो, ठीक है। फिर गवर्नमेंट सेक्टर में और किस तरह के एग्जाम्स आते हैं? गवर्नमेंट सेक्टर में और दूसरे जो डिपार्टमेंट्स हैं वो भी एग्जाम्स करवाते हैं, जैसे लीगल ऑफिसर या लॉ ऑफिसर। राजस्थान में एक तरह का एग्जाम होता है जिसको हम जेएलओ बोलते हैं, जूनियर लीगल ऑफिसर करके, राइट। तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में आप गवर्नमेंट के जा सकते हो। फिर उसके बाद आपके पास क्या ऑप्शन है? आपके पास एक ऑप्शन आर्मी का है। आर्मी में आप जैग में जा सकते हो, राइट, जैग ऑफिसर बन सकते हो आप। तो ये जो जैग ऑफिसर होता है, इसका जैग का मतलब होता है जज एंड एडवोकेट जनरल, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोगों ने शौर्य मूवी देखी होगी, तो शौर्य में जो राहुल बोस है वो जैग ऑफिसर बना हुआ है, राइट। और उसके अलावा आप लोगों ने अगर हॉलीवुड मूवी देखी होगी अ फ्यू गुड मैन करके, तो अ फ्यू गुड मैन जो है वो उसमें जो आर्मी ऑफिसर्स हैं जो लॉयर्स की तरह आर्ग्यू कर रहे हैं, they are actually JAG officers, right. तो आप आर्मी में जाके जैग ऑफिसर बन सकते हो। और जो लॉ ग्रेजुएट्स होते हैं उनको अभी तक एग्जाम देना नहीं होता था, डायरेक्ट वो एसएसबी के लिए जाते थे, पर अभी उनके लिए क्लैट पीजी मैंडेटरी कर दिया है, राइट। तो एक ऑप्शन आपके पास ये होता है, जो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये अगर किसी को आर्मी में जाना है। फिर उसके बाद उसके बाद क्या ऑप्शन है लॉ में? आप अकेडमिक्स में जा सकते हो, राइट। आप मेरी तरह LLM कर सकते हो, नेट क्लियर कर सकते हो, अगर आपको पढ़ाने और पढ़ने का शौक है आप प्रोफेसर बन सकते हो, असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हो धीरे धीरे, और फिर आगे प्रोग्रेस कर सकते हो। तो अकेडमिक्स में आप एक ऑप्शन है, राइट, जो लोग अकेडमिक्स में इंटरेस्टेड हैं। उसके अलावा अभी कुछ रिलेटिवली न्यू फील्ड्स आई हैं जिसमें आप जा सकते हो, जैसे लीगल जर्नलिज्म एक बडिंग फील्ड है, राइट। लीगल जर्नलिज्म क्या होता है? जैसे कई सारी वेबसाइट्स हैं जो जिनको लॉ ग्रेजुएट्स चाहिए होते हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में क्या चल रहा है उस पर रिपोर्टिंग करने के लिए, उसके जजमेंट्स में सुप्रीम कोर्ट ने कब क्या टिप्पणी की है बताने के लिए, तो लॉ से रिलेटेड जो भी जर्नलिज्म है उसको हम लीगल जर्नलिज्म कहते हैं। और लीगल जर्नलिस्ट की भी हर जो मीडिया हाउस है उसको ज़रूरत रहती है, तो आप लीगल जर्नलिज्म में भी जा सकते हो। तो उसके अलावा इंडियन रेलवेज वैकेंसी निकालती है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम देखें तो एक और ऑप्शन होता है जो काफ़ी अट्रैक्टिव ऑप्शन होता है, वो होता है असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर, ठीक है। ये बेसिकली गवर्नमेंट के लॉयर्स होते हैं जो कि कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। जो इन हाउस काउंसिल की बात की थी मैंने, वो लोग प्रैक्टिस नहीं करते हैं, जो लीगल ऑफिसर्स होते हैं वो प्रैक्टिस नहीं करते हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को एडवाइस देते हैं और वो केवल ऑफिस वर्क करते हैं। पर जो असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर्स होते हैं, एमपी में इनको एडीपीओ बोलते हैं, राइट, कहीं पे इनको डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी बोलते हैं, तो इस तरीके से तो ये लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से केस लड़ते हैं क्रिमिनल केसेस वगैरह में। तो आप असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर भी बन सकते हो, जो कि काफ़ी एक मतलब एडवेंचरस जॉब होती है, अच्छी जॉब होती है। तो ये सारे ऑप्शंस आपके पास लॉ करने के बाद खुले रहते हैं। और लॉ करने के बाद जो एक अच्छी बात यह है कि जैसे अगर आप दूसरे कुछ कोर्सेज करते हो, एमबीए करते हो या बीटेक करते हो, तो उसमें क्या होता है कि अगर आपकी एक एज हो गई है और आप जॉब नहीं कर रहे हो तो फिर आपकी जो जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी कम होती जाती है। पर लॉ में क्या होता है कि अगर आपने, आप ग्रेजुएट हो और आपने अपने आप को रजिस्टर करवा दिया किसी बार काउंसिल के साथ और आपने ऑल इंडिया बार का एग्जाम जो है क्लियर कर लिया, सिंपल एग्जाम होता है, बहुत डिफिकल्ट नहीं होता, तो उसके बाद आप अगर कुछ नहीं भी कर रहे हो, आप अगर कोई प्रिपरेशन भी कर रहे हो, तो आपका वो एक्सपीरियंस काउंट होता रहता है। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है, जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है, आपके लिए जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो ज़्यादा बढ़ती जाती हैं, राइट। तो लॉ वैसे भी मतलब ये सारी जो चीज़ें हैं ये सब स्पेसिफिक फील्ड्स मैंने आपको बताई। उसके अलावा जिन एग्जाम्स के लिए, जिन फील्ड्स में जो बाकी लॉ, बाकी जो ग्रेजुएट्स हैं वो जा सकते हैं, जैसे सिविल सर्विसेज वगैरह, तो उसमें अगर आप ग्रेजुएट हो तो ऑब्वियसली जा सकते हो। पर मैंने आपको क्या बताई, केवल लॉ स्पेसिफिक फील्ड बताई, राइट। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और आजकल जो लॉ है उसका क्रेज़ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये हेल्प करेगा, आपको कुछ गाइडेंस मिला होगा कि आपको किस फील्ड में जाना है। तो अगर आप कॉलेज में हैं तो आप अभी से थोड़ा थोड़ा प्लान करना शुरू कीजिए कि आप क्या करना चाहते हो। मतलब आप अपने आप को बहुत ज़्यादा फोर्स मत कीजिए, टॉर्चर मत कीजिए कि नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा है अभी तो बिल्कुल पता करके रहूँगा मैं आज ही, ऐसे नहीं होता है। अपने आप को टाइम दीजिए, एक्सप्लोर करते रहिए अलग अलग चीज़ें, और जब आप बहुत सारी चीज़ें कर लेंगे तो आपको एक टाइम पे रियलाइज़ हो जाएगा कि आप किस फील्ड में जाना चाहते हो। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं, अगर आपके कोई क्वेरीज हैं, कोई डाउट्स हैं, तो जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे व्हाट्सएप पे इंटरेक्ट करते हैं, वो मुझे मैसेजेस छोड़ देते हैं और मैं उनको रिप्लाई करता हूँ। कभी ज़रूरत पड़ती है तो मैं कॉल करके बात भी करता हूँ। तो अगर इस तरह के कोई डाउट्स हैं आपके तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो मेरे व्हाट्सएप पे, और बाकी आपके पास मेरा Instagram नंबर, Instagram आईडी भी है, और उसके अलावा हमारा Telegram चैनल है, आप उसको भी ज्वाइन कीजिए।
तो आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आएगा और आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप मुझे बताइएगा। और हाँ, आपको ये भी बताना है कि वो जो इतने सारे law के ऑप्शंस हैं फाइव ईयर में, आपको पता था या नहीं पता था। मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, take care.